जमीन के उपर नहीं, जमीन के नीचे होगी वाजा पट्टी इसराइल ने बिल्कुल साफ कर दिया है, हमास और गाजा पट्टी का वजूद पूरी तरह से इसराइल खत्म कर देगा लगबग 21 लाग की आवादी वाला गाजा पट्टी इस वक्त इसराइली सेना के बेहत सटीक और कौपनाक हमलों का सामना कर रहा है इसराइल की वायू सेना के हवाई हमलों और मिसाइल हमलों ने हमास के दो टॉप कमांडर और उनके परिवारों को पिछले 18 घंटों में मार डाला है इसराइल ने 40 किलो मीटर लंबी और 10 किलो मीटर चौड़ी गाजा पट्टी में 700 से ज्यादा ठिकानों पर हमले की है इसराइल हमास के चीथले उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ा है अब तक फिलिस्तीन के 12 सो लोग मारे गए हैं जबकि हमास के 1500 से ज्यादा लड़ाकों को इसराइल ने भून डाला है फुल मिलाकर गाजा पट्टी में 5000 से ज्यादा लोग बुरी तरह से खायल है लेकिन इस सब के बावजूद इसराइल अब जो करने जा रहा है उसे देखकर मुस्लिम देशों में खौफ पैदा हो गया है क्योंकि इसराइल के रक्षा मंत्री योग गैलंट ने साफ आदेश दे दिये हमास का एक भी चरमपंती बचना नहीं चाहिए अब गाजा पट्टी जमीन के उपर नहीं जमीन के नीचे हूनी चाहिए हमास पर 180 डिग्री वाले हमले शुरू इसराइल सेना चार दिन बाद भी गाजा पट्टी में अपने एक लाग सैनिकों को नहीं बेज रही बलकि गाजा पट्टी में खड़ी हमास की मारतों को इसराइली एरफोर्स निशाना बना रही है अगर आप इस एनिमेशन से समझने की कोशिश करेंगे तो आपको तस्वीर काफी हद तक समझ में आ जाएगी जमीन पर खड़ी हमास की मारतों को 90 डिगरी वाली मारते समझे लेकिन जैसे ही इसराइल के 180 डिगरी वाले हवाई और मिसाइल हमले हमास की मारतों पर होते हैं 90 डिगरी वाली हमास की मारते जमीन पर चारों खाने चित हो जाती है इसलिए इसराइल कह रहा है कि हमाज की हर इमारत को जमीन पर 180 डिग्री में बिचा रहे हैं उन्हें तभा कर रहे हैं इसराइल का खूनी आदेश हमाज का सर्वनाश घाज़ा पट्टी में इसराइल ने भैयानक गदर मचाना शुरू कर दिया है हमाज के कमांडर और चरमपंतियों को चुन-चुन कर इस वक्त इसराइल की स्पेशल फोर्स मार रही है हालात ये हैं कि गाज़ा पट्टी इस वक्त पृत्वी का नर्क बन चुका है इसराइल के रक्षा मंत्री योव गैलन्ट ने इसराइली सैनी को कुछ साफ आदेश दे दिये हैं कि गाज़ा पट्टी को इस तरह से तभा करो कि मिडलीस्ट में गाज़ा पट्टी की पहचान ही खत्म हो जाए इसराइली वायू सेना और स्पेशल पोस्ट ने हमाज के कैई टॉप कमांडरों को मार डाला है फंद्रह सो से ज्यादा हमाज के लडाके सिर्फ चार दिन में मारे जा चुके है हमाज की मारतों को भी चुन चुन कर तभा कर रहा है हादा बूट खुद तल्हावी कुल भीत लांबिकर तबिया तर्मांतिक है अवल है यहादा राहा क्वार आ रही है कि घाजा पट्टी में इसराइल की बंबारी जोर शोर से जारी है इसराइली वायूसेना ने ताजा जानकारी में कहा है कि उसके फाइटर जेट ने गाजा में एक इसलामिक उनिवरस्टी पर बंबारी की इसलामिक उनिवरस्टी को तबा करने का ये वीडियो इसराइली वायूसेना ने फुट जारी किया है जरा देखिये हमास पर 180 डिग्री वाले हमले शुरू इसराइल ने गाजा पट्टी पर तुफानी हमला और तेज कर दिया है इसराइली एर फोर्स का दावा है कि गाजा पट्टी के इसलामिक उनिवर्सिटी में हमास के इंजिनियरों को ट्रेनिंग दी जाते थे इसलिए इसलामिक उनिवर्सिटी में भयानक पंबारी की गई है इसराइली एर फोर्स का दावा है कि गाजा पट्टी में मौजूद इसलामिक उनिवर्सिटी में हमास की एक राजनीतिक और सेनने इकाई काम कर रही थी जिसे तबहा कर दिया गया है हम आपको ये बताने जा रहें कि अजराइल हमास को किस तरहां से मतिया मेट कर रहा है तुक्पीम, बाज़ा, कशे मेओ कौल मकूम चे नहीं हुड़ाइल हमास, मनीगे हमास जाम इम येश मिधबलोट, तुक्पीम, चाल अवड नकुन, और से तद्वरीम मदूयक अवल मेओ मोद खज़ाइल डिफेंस फोस ने दावा किया है कि उसने हमास के राटियतिक विवरों के एक टॉप कमांडर और हमास के राश्य संबन मंतराले के प्रमुक कौमार डाला है हमास के पहले कमांडर का नाम जकरिया अबू मेमर है जबकि मारे गए हमास के दूसरे टॉप कमांडर का नाम जवाद अबू शमाला है इस बीच इसराइल ने हमास के मिलिटरी विंग अलकासम के सुप्रीम कमांडर मुहमद देव के रिष्टेदारों के घर पर भी बंबारी की है टाइमस अफ इसराइल में चपी खबर के मुताबक इन हमलों में हमास मिलिटरी कमांडर के भाई भतीजे और पोटी की जान गई है इसके अलावा इसराइल ने हमास के 475 रॉकेट सिस्टम और 73 कमांड सेंटर भी धुवंस्त कर दिये है यहां तक की घाजा पटी में मौजूद इस्रामिक उनिवरस्टी को भी इसराइल के फाइटर जेट्स ने पूरी तरहां से थबा कर दिया है इसराइल पूरे घाजा पटी को जमीन के नीचे दफन कर देना चाता है और इसकी हमाज की सभी मारतों को गिराते हुए 180 डिगरी जमीन पर गिराया जा रहा है हमाज को इसराइल के हमलों में भारी नुकसान हुआ है फिलिस्तीन के हजारों नागरी घायल हुएं और मारे जा रहे है इसराइल ने गाजा में ऐसा गदर मचाया है 21 लाग से ज्यादा अबादी वाले गाजा से लोग भागने लगे है इस बीच ये भी खबर आई है कि इसराइल के रक्षा मंतरी स्पेशल को खुली छूट दे रहें और कह दिया है कि हमाज को पुरी तरहां से खत्म करने के लिए जो भी करना पड़े वो करो लेकिन हमाज को हमेशा के लिए साफ कर दो इजराइल के रक्شा मंत्री यॉप गैलंटेज्ज साफ कहाए कि हमने हमास के इलाकों पर अपना कंट्रोल कर लिया है अब हम हमास पर पूर्र हमला करने जा रहे हैं इजराइल के रक्षा मंत्री ने साफ कहा गाजा कभी भी उस्तिती में वापस नहीं आएगा जैसा वो था गैलन्ट ने इसराइली सैनिकों से कहा है कि आप गाजा को पूरी तरहां से बदलने की शमता रखते हैं और आप इसे बदल दीजे टाइम्स अफ इसराइल ने एक रिपोर्ट में गैलन्ट के हवाले से ये भी लिखा है कि गैलन्ट ने कहा हमास ने जो सोचा था हम वही करेंगे और सब कुछ 180 डिग्री बदल जाएगा इसराइल के रक्षा मंतरी योव गैलन्ट ने साफ कर दिया है कि इसराइल के डिफेंस फोर्से जब हमास पर अंतिम्प हमला करने जा रहे हैं इसलिए अगले 24-48 घंटे गाजा पट्टी और हमास के लिए भयानक हो सकते हैं इसराइल ने साफ कर दिया है कि गाजा पट्टी में युद्ध कैई महीनों तक चल सकता है The Times of Israel के एक रिपोर्ट के अनुसार इसराइल ने सेना को आदेश दे दिया है जहां भी हमास के चरम पंथी और मददगार मिले उन्हें तुरंत जान से मार दो कुल मिलाकर पूरा गाजा खून के आशू रो रहा है अब देखना होगा हमास कब तर दो